The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live Tv और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। मोदी जी US की यात्रा पर जाने वाले हैं और उससे पहले ही US की तरफ से एक ऐसी रिपोर्ट आ गई है जिसने हंगामा मचा कर रख दिया है। US की तरफ से रिपोर्ट आई है कि भारत में धार्मिक आज़ादी जो है वो खतरे में है, यानी कि धार्मिक आज़ादी, किसी भी धर्म की आज़ादी जो है वो खतरे में है। अब ये रिपोर्ट जो है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण इसलिए हो जाती है क्योंकि मोदी जी को कुछ ही समय में US की यात्रा पर जाना है। खुद जो बाइडेन ने उन्हें इनवाइट किया है। ऐसे में भारत को लेकर US की तरफ से इस तरह की रिपोर्ट के क्या मायने हैं वो आपको इस खबर में बताते हैं। आप खबर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। सत्या हिंदी की ये खबर है। हेडलाइन से ही आप समझ जाएँगे कि किस तरीके से ये खबर जो है वो चर्चा का विषय बनी हुई है। खबर की हेडलाइन में ही लिखा है कि मोदी की US यात्रा से पहले आई रिपोर्ट, भारत में धार्मिक आजादी खतरे में है। अब रिपोर्ट में और क्या कुछ कहा गया है, इसी के साथ रिपोर्ट में मुसलमानों के साथ जिस तरीके से आ, पिछले कुछ दिनों से नफरत और किस तरीके की चीजें, घटनाएँ देखने को मिल रही है, उनका भी जिक्र किया गया है। यहां पर बुलडोजर से लेकर तमाम उन मुद्दों का भी जिक्र किया गया है जिसे लेकर मुसलमानों को निशाना बनाया जाता है। सत्या हिंदी की ये पूरी खबर मैं आपको पढ़कर के सुनाऊँगी कि क्या-क्या लिखा लिखा है और इसी के साथ रिपोर्ट में क्या कुछ कहा गया है। ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐसी रिपोर्ट जो है वो समय-समय पर सामने आती रहती हैं, लेकिन ये रिपोर्ट महत्वपूर्ण इसलिए हो गई है क्योंकि पीएम मोदी को जून में ही अमेरिका जाना है। ऐसे में जून, जून में अमेरिका जाने से पहले ही ये रिपोर्ट जो है वो सबके सामने आ गई है, जिसमें कई तरह के सवाल खड़े होते हैं। खबर में देखिए लिखा है कि पीएम मोदी जून में अमेरिका जाने वाले हैं और उससे पहले अमेरिकी सरकार द्वारा जारी धार्मिक आजादी रिपोर्ट में भारत के हालात पर चिंता जताई गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में धार्मिक समुदाय को निशाना बनाया जा रहा है। हालाँकि पिछले चार वर्षों से ऐसी रिपोर्ट हर साल आती है और भारत सरकार ऐसी रिपोर्टों को रिजेक्ट करती है, उन्हें सिरे से खारिज कर देती है, लेकिन इस बार स्थिति अलग है। पीएम मोदी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के निमंत्रण पर अमेरिका की यात्रा करने वाले हैं। पीएम मोदी 21 जून को न्यूयॉर्क में एक योग कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। 22 जून को अमेरिकी राष्ट्रपति और उनकी पत्नी ने भारतीय प्रधानमंत्री के सम्मान में भोज का आयोजन किया है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पिछले कुछ सालों से इस तरह की रिपोर्ट जो है वो आम हो गई है, लेकिन पीएम मोदी को जून में अ, अमेरिका जाना है, US की यात्रा में जाना है, जो बाइडेन ने उन्हें इनवाइट किया है और ऐसे में और ऐसे में अमेरिकी सरकार द्वारा ये जो रिपोर्ट जारी की गई है उसे लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं।
आगे खबर में लिखा है कि इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक अमेरिकी गृह मंत्री एंथनी ब्लिंकन ने इस रिपोर्ट को सोमवार को जारी किया है। भारत समेत जिन देशों में धार्मिक आज़ादी को खतरे में बताया गया है उसमें रूस, चीन, सऊदी अरब समेत कोई आ, कोई देश हैं। अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता कार्यालय के राजदूत रशद हुसैन के मुताबिक रूस, भारत, चीन और सऊदी अरब सहित कई सरकारें धार्मिक समुदाय के सदस्यों को निशाना बना बनाना जारी रखे हुए हैं। उन्होंने कहा कि गृह विभाग ने अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता 2022 में 22 पर अपनी वार्षिक रिपोर्ट जारी की है, जो दुनिया भर में धार्मिक स्थिति को दस्तावेजीकरण करती है। ये रिपोर्ट दुनिया भर के लगभग 200 क्षेत्रों और क्षेत्रों में धार्मिक आज़ादी की स्थिति के बारे में एक तथ्य आधारित व्यापक नजरिया प्रदान करती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारत में जो धार्मिक आज़ादी को लेकर रिपोर्ट अमेरिका की तरफ से आई है, उसमें कई तरह की बातों का जिक्र किया गया है। आप देख सकते हैं कि पिछले कई वर्षों से भारत में अल्पसंख्यक, खास करके मुसलमानों के साथ किस तरह का व्यवहार हो रहा है। यहाँ तक कि मुसलमानों के नमाज पढ़ने, घर में आ, इबादत करने, उसे लेकर भी जो है कई कट्टरपंथी हिंदूवादी संगठनों की तरफ से आपत्ति दर्ज कराई जाती है। आपने देखा कि अभी कुछ दिन पहले ही जो है तरावी की नमाज को लेकर किस तरीके से हंगामा हुआ था और उसे लेकर कई लोगों पर एफआईआर भी दर्ज हो गई थी। घरों में जब तरावी की नमाज पढ़ने लगे लोग, रमजानों में नमाज पढ़ने लगे तो उसको लेकर भी शिकायतें दर्ज कराई गई और शायद यही वजह है कि इस तरह की रिपोर्ट जो है वो सामने आ रही है। इसी के साथ खबर में आगे लिखा है, एंथनी ब्लिंकन ने कहा है कि इसका मकसद उन क्षेत्रों को उजागर करना है जहां धर्म या विश्वास की स्वतंत्रता का दमन किया जा रहा है और वहां कोई जवाबदेह नहीं है। इसलिए हम प्रगति को एक ऐसी दुनिया की ओर ले जाएं जहां धर्म या विश्वास की स्वतंत्रता हर जगह हर किसी के लिए वास्तविक है। हालांकि ब्लिंकन ने अपनी टिप्पणी में भारत का उल्लेख नहीं किया। इस वार्षिक रिपोर्ट को भारत वाला हिस्सा लगभग पिछले वर्षों की तरह ही है, जो कमोबेश कई मीडिया आउटलेट्स और गैर सरकारी संगठनों द्वारा उठाए गए धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन के आरोपों का एक दस्तावेज है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मोदी की US यात्रा से पहले ही अमेरिका की सरकार ने भारत में धार्मिक आज़ादी को खतरे में बता दिया, जिसे लेकर उन्होंने एक रिपोर्ट भी प्रकाशित कर दी और उस रिपोर्ट में भी कई तरह की बातें जो हैं वो कही जा रही हैं। आगे लिखा है कि दस्तावेज के भारत वाले हिस्से में कहा गया है कि भारत के कई राज्यों में धार्मिक अल्पसंख्यकों के खिलाफ सरकारी एजेंसियां दमन और जुल्म का अभियान चला रही हैं। 2022 में ऐसी कई रिपोर्ट सामने आई हैं। गुजरात में सादी वर्दी में पुलिस ने सार्वजनिक रूप से अक्टूबर में एक त्योहार के दौरान चार मुस्लिम लोगों को पीटा। मध्य प्रदेश सरकार ने अप्रैल में खरगोन में सांप्रदायिक हिंसा के बाद मुस्लिमों के घरों और दुकानों पर बुलडोजर चला दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गुजरात में गरबे को लेकर, गरबा खेलना, डांडिया खेलना, इन सबको लेकर जो कुछ हुआ उस बात का यहाँ पर जिक्र किया गया है कि किस तरीके से चार मुस्लिमों को सड़क पर पुलिस वालों ने पीटा और किस तरीके से ये पूरा मामला जो है वो गरमाया। इसे लेकर अब अमेरिका की सरकार जो है वो भी अपनी प्रतिक्रिया दे रही है और अल्पसंख्यकों के अधिकारों, अल्पसंख्यकों की धार्मिक आज़ादी को लेकर सवाल उठा रही हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि सितंबर में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख मोहन भागवत ने मुस्लिम समुदाय के पाँच प्रमुख सदस्यों से उनकी चिंताओं को सुनने और मुसलमानों और हिंदुओं के बीच सांप्रदायिक सद्भाव को बढ़ावा देने के बारे में चर्चा करने के लिए मुलाकात की। भागवत कथित तौर पर मुस्लिम और हिंदू समुदाय के बीच संबंधों को सुधारने के उद्देश्य से बैठकों को जारी रखने की बात करते रहते हैं। भागवत ने अखिल भारतीय इमाम संगठन के प्रमुख उमर अहमद इलियासी से भी मुलाकात की, लेकिन कई मुस्लिम समूह ने भागवत की इस पहल को प्रचार का नाटक करार देते हुए 2024 के संसदीय चुनावों की तैयारी से जोड़ दिया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि लगातार मोहन भागवत जो हैं वो भी मदरसे मस्जिदों में जा रहे हैं, इमामों से, धर्म गुरुओं से, मुस्लिम धर्म गुरुओं से अपनी करीबी जो है वो बढ़ा रहे हैं, जिसे लेकर लोगों का यही कहना है कि 2024 की लोकसभा चुनावों में इन्हें मुसलमानों का वोट चाहिए, इसलिए ये उन्हें साधने की कोशिश में जो है वो लगे हैं। हालाँकि अगर वाकई ऐसा है कि जिस तरीके से बीजेपी कहती है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, तो वो दिखना भी चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बीजेपी के कई नेता, बीजेपी के कई सांसद, कई कार्यकर्ता, बीजेपी के कई महिला नेत्री मुसलमानों को लेकर साफ-साफ जो हैं भड़काऊ बयान देती हैं, उल्टे सीधे शब्द बोलती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी उन पर ना के बराबर कार्रवाई करती है। खबर में आगे लिखा है, अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग के अध्यक्ष नूरी तुर्केल ने एक बयान में कहा कि अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट उल्लंघनकर्ताओं को जवाबदेह ठहराने और वैश्विक धार्मिक स्वतंत्रता स्थितियों में सुधार करने की लड़ाई में एक बहुमूल्य उपकरण है। इस रिपोर्ट के साथ अमेरिकी गृह विभाग पूरी दुनिया को बताता है कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका धार्मिक स्वतंत्रता के मौलिक अधिकारों के लिए प्रतिबद्ध है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पीएम मोदी को जून में US की यात्रा पर जाना है, वहां पर उनका कार्यक्रम होना है, लेकिन उससे पहले ही भारत में धार्मिक आज़ादी खतरे में है। इसे लेकर अमेरिका की सरकार ने एक रिपोर्ट जो है वो प्रकाशित कर दी है, जिसे लेकर अब कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। आप इस रिपोर्ट को लेकर जिस तरीके से अमेरिका ने ये कहा है कि भारत में धार्मिक आज़ादी खतरे में है, अल्पसंख्यकों पर हमले हो रहे हैं और पीएम मोदी को जून में US भी जाना है, उन सबसे पहले इस तरह की रिपोर्ट आने को लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।